नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है जेंडर एडवांसमेंट ट्रांसफॉर्मिंग इंस्टीट्यूशंस यानी गति। आइए देखते हैं विस्तार के साथ कि यह गति क्या है। नई विज्ञान, तकनीक एवं नवाचार नीति से संबंधित एक ड्राफ्ट को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा तैयार किया जा रहा है, जिसका उद्देश्य है विज्ञान के क्षेत्र में महिला भागीदारी में वृद्धि करना। और इसके लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग संस्थानों के लिए एक नई ग्रेडिंग प्रणाली को शामिल करेगी, जिसमें संस्थानों की ग्रेडिंग इस बात पर निर्भर करेगी कि संस्थानों में महिला फैकल्टी और महिला वैज्ञानिकों के पंजीकरण की कितनी संख्या है और उनके करियर बेहतरी से संबंधित किन मजबूत आधारों का निर्माण किया गया है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा जो ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है, यह ड्राफ्ट यूनाइटेड किंगडम के एक कार्यक्रम की अवधारणा पर आधारित है। इस कार्यक्रम का नाम है एथेना स्वान। यहां पर स्वान है साइंटिफिक वुमेन्स एकेडमिक नेटवर्क। आइए देखते हैं कि एथेना स्वान क्या है। इसे 2005 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था और यह कार्यक्रम संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता से संबंधित है, जिसका उद्देश्य है स्टेम यानी साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स और मेडिसिन के क्षेत्र में लैंगिक समता को प्रोत्साहित करना। इस कार्यक्रम में शामिल अनुसंधान संस्थानों और अकादमी के लिए यह आवश्यक है कि सभी संस्थान लैंगिक समता और लैंगिक विकास से संबंधित जो कार्यक्रम है उन कार्यक्रमों के डेटा का विश्लेषण करें और संस्थानों के द्वारा जो डेटा विश्लेषण किया जाता है तो उनके डेटा विश्लेषण के प्रयास के आधार पर इन संस्थानों को स्वर्ण, रजत और कांस्य मान्यता प्रदान की जाती है। इस कार्यक्रम में शामिल जो संस्थान हैं वे प्रतिबद्ध हैं और समान लैंगिक भागीदारी को समान लैंगिक भागीदारी में बदलने के लिए, ये प्रतिबद्ध हैं लैंगिक आय असमानता को दूर करने के लिए और करियर विकास के मार्ग में महिला के समक्ष जो भी गतिरोध होते हैं उन गतिरोधों को दूर करने के लिए तथा संस्थानों में यौन शोषण के प्रति शून्य सहिष्णुता को अपनाने के लिए। अगर इस कार्यक्रम के प्रदर्शन की हम बात करें तो 2019 ईस्वी में ऑटस इकोनॉमिक रिसर्च की रिपोर्ट के अनुसार इस कार्यक्रम में शामिल जितने भी संस्थान हैं या जितने भी संस्थानों के द्वारा भागीदारी की जा रही है तो उसमें तिरानवे प्रतिशत भागीदारों का यह मानना है कि लैंगिक मुद्दों के संबंध में यह कार्यक्रम सकारात्मक प्रभाव डालता है।
वहीं 78% भागीदारों का यह मानना है कि समानता और विविधता के मुद्दों पर यह कार्यक्रम सकारात्मक है और 78% भागीदारों का यह भी मानना है कि महिलाओं के करियर विकास पर भी इस कार्यक्रम का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। वर्तमान में यूनाइटेड किंगडम और आयरलैंड के 170 संस्था इस कार्यक्रम में शामिल हैं। ऑस्ट्रेलिया में इस कार्यक्रम को सेग नाम से चलाया जा रहा है। सेग का फुल फॉर्म है साइंस ऑस्ट्रेलिया जेंडर इक्विटी और सेग कार्यक्रम के अंतर्गत 40 संस्थाओं को मान्यता प्राप्त है और कनाडा, अमेरिका और भारत में इस कार्यक्रम से संबंधित ड्राफ्ट को तैयार किया जा रहा है। भारत में इस कार्यक्रम का नाम होगा गति, यानी gender advancement through transforming institution. आखिर भारत को इस कार्यक्रम की आवश्यकता क्यों है? वह इसलिए क्योंकि 2018 में ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में एक सौ उनचास देशों में भारत का स्थान 108वां है। वहीं department of science and technology या विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के आंकड़े जो आधारित हैं वैज्ञानिक अनुसंधान एवं विकास में महिला भागीदारी पर, तो इसके अनुसार 2000-2001 में महिला की भागीदारी थी 13%, जो बढ़कर 2014-15 में हुई 29%, जबकि 2015-16 में यह भागीदारी घटी और घटकर हुई 14.71%। डीएसटी के एक और अध्ययन के अनुसार महिलाओं को या तो पदोन्नति नहीं मिलती है, मतलब उनका प्रमोशन नहीं होता है, या महिला करियर के बीच में ही नौकरी को छोड़ देती है, जिसका कारण होता है पारिवारिक जिम्मेदारी। भारत में इस कार्यक्रम को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रारंभ किया जाएगा। पायलट प्रोजेक्ट के अंतर्गत 25 संस्थानों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और फिर इन 25 संस्थानों में जो विभाग हैं उन विभागों में लैंगिक समता का स्व आकलन या सेल्फ असेसमेंट किया जाएगा और इसमें ब्रिटिश काउंसिल भी मदद करेगी, जिसके अंतर्गत पायलट प्रोजेक्ट में शामिल संस्थानों को यूनाइटेड किंगडम में एथेना स्वान कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल संस्थानों के साथ जोड़ा जाएगा ताकि इन संस्थानों को सही मार्गदर्शन मिल सके। परंतु इस कार्यक्रम के समक्ष चुनौती भी मौजूद है। चुनौती यह है कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा जिस कार्यक्रम को लाया जाएगा तो उस कार्यक्रम को लाल फीताशाही की जटिलता का भी सामना करना पड़ेगा, क्योंकि आईआईटीज और एनआईटीज को छोड़कर ज्यादातर विश्वविद्यालय की फंडिंग सरकार के द्वारा की जाती है। वहीं डीएसटी को वर्तमान कानून के अंतर्गत ही लैंगिक समता से संबंधित कार्यक्रम का संचालन करना होगा। तो कुल मिलाकर इस कार्यक्रम को भारत में प्रारंभ करने एवं सही संचालन के लिए प्रशासकीय एवं वित्तीय स्वायत्तता की आवश्यकता पड़ेगी, जो मौजूदा कानून में संशोधन के बाद ही संभव है।
तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने gender advancement through transforming institution यानी गति पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.